Sir Shopify one of the best platform है अपना Ecommerce ब्रांड स्टार्ट करने के लिए। सो, अगर आपको भी अपना Ecommerce ब्रांड स्टार्ट करना है, अपना Shopify Store क्रिएट करना है, तो इस वीडियो में आपको स्टेप बाय स्टेप गाइड करने वाला हूँ कि कैसे आप सिर्फ बीस रुपये पर मंथ में अपना Shopify Store यहाँ पे लाइव कर सकते हैं। इससे लास्ट वाली वीडियो में मैंने आपको बताया था कि आप कैसे Printify को यूज़ करके अपना print on demand business start कर सकते हैं। सो अगर आपको वो वीडियो देखनी है तो उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में और ऊपर आई बटन में मिल जाएगा। सर Shopify Store अपना स्टार्ट करने के लिए सबसे पहले आपको ये वाला लिंक अपने ब्राउजर में ओपन करना है, litblogging dot com slash Shopify. इस लिंक से अगर आप Shopify के अकाउंट क्रिएट करते हैं तो आपको सिर्फ बीस रुपये पर मंथ में आप अपना Shopify Store यहाँ पे स्टार्ट कर सकते हैं। तो जैसे आप लिंक ओपन करेंगे कुछ इस तरीके से आपको यहाँ पे इंटरफेस देखने को मिलेगा। यहाँ पे आपको अपना ईमेल आईडी एंटर करनी है। सबसे पहले हमारे हमारी ईमेल आईडी यहाँ पे कॉपी करेंगे और Shopify की वेबसाइट पे यहाँ पे एंटर करके Shopify फ्री ट्रायल एक्टिवेट करेंगे। सो ईमेल आईडी एंटर करने के बाद हमें कुछ बेसिक क्वेश्चंस यहाँ पे Shopify हमसे पूछता है, उनको हमें यहाँ पे क्लिक करना है। I am just starting out, next. अगर आपको स्किप करने हैं ये सारे क्वेश्चंस तो आप स्किप भी कर सकते हैं, बट मैं यहाँ पे सारे आंसर करने वाला हूँ। ये कुछ बेसिक से क्वेश्चन है जो हमारे स्टोर सेटअप करने में हेल्प करने वाले हैं। सो यहाँ पे हम सिंपल इनको चूज करके नेक्स्ट नेक्स्ट पे क्लिक करते जाएंगे। उसके बाद आपको आपकी कंट्री यहाँ पे चूज करनी है और नेक्स्ट पे क्लिक कर देना। मैं इंडिया से हूँ तो मैं यहाँ पे इंडिया चूज करूंगा और नेक्स्ट पे क्लिक कर दूंगा। उसके बाद आपको यहाँ पे साइन अप करने के लिए चार ऑप्शन मिल जाते हैं। आप ईमेल आईडी से साइन इन कर सकते हैं, एप्पल आईडी से, फेसबुक से या गूगल से। हम सिंपल यहाँ पे साइन अप विद गूगल को चूज करेंगे, अपनी ईमेल आईडी यहाँ पे चूज करेंगे, देन कंटिन्यू के बटन पे क्लिक करेंगे। अभी कुछ सेकंड का टाइम लेगा, उसके बाद हम Shopify के डैशबोर्ड पे यहाँ पे रिडायरेक्ट हो जाएंगे। सो रजिस्ट्रेशन करने के बाद आपको कुछ इस तरीके का डैशबोर्ड देखने को मिलेगा। यहाँ पे सबसे पहला जो स्टेप हम करने वाले हैं वो एक प्लान चूज करना Shopify का। यहाँ पे सिलेक्ट प्लान पे क्लिक करना और यहाँ पे तीन डिफरेंट प्लान हमें देखने को मिल जाएंगे। अगर आपको स्टार्ट ही कर रहे हैं तो आप सिंपल ये बेसिक वाला प्लान चूज़ करेंगे। इस वीडियो में मैं यही वाला प्लान चूज़ करने वाला हूँ। यहाँ पे स्टार्टिंग के तीन दिन आपको कुछ भी पे नहीं करना, उसके बाद आपको नेक्स्ट तीन महीने तक बीस रुपये पर मंथ यहाँ पे पे करना पड़ेगा अगर आप मेरे लिंक के थ्रू यहाँ पे साइन अप करते हैं। अदरवाइज इस प्लान की जो कॉस्ट है वो है fifteen hundred rupees per month, but अगर आप मेरे लिंक को यूज़ करें तो आपको सिर्फ ट्वेंटी रुपीज़ पर मंथ में यहाँ पे ये यूज़ करने को मिलेगा। उसके बाद हम सिंपल सेलेक्ट बेसिक के बटन पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे हमें हमारी पेमेंट डिटेल्स एंटर करनी है, तो मैं जल्दी से मेरे डिटेल्स यहाँ पे एंटर कर देता हूँ। सो पेमेंट डिटेल्स एंटर करने के बाद सिंपल हमें सब्सक्राइब के बटन पे क्लिक करना है। अब यहाँ पे आपने जो भी पेमेंट मेथड चूज किया है उसको वेरीफाई करना होगा। अगर आपने कार्ड चूज किया है मेरी तरह तो आपको एक ओटीपी जाएगा, वो आप डाल के वेरीफाई कर सकते हैं। और अगर आपने यूपीआई चूज किया है तो आपकी यूपीआई ऐप के ऊपर एक रिक्वेस्ट आएगी, उसको एक्सेप्ट करके आप सिंपल अपनी पेमेंट कंफर्म कर सकते हैं। सो पेमेंट मेथड वेरीफाई करने के बाद हम ऑटोमेटिक हमारे डैशबोर्ड पर रिडायरेक्ट हो जाएंगे। अब जो नेक्स्ट पार्ट हम करेंगे वो है प्रोडक्ट ऐड करना। तो सिंपल हमें ऐड प्रोडक्ट पे क्लिक करना है। अगर आपको ऐसा इंटरफेस यहाँ पे नहीं देखने को मिल रहा तो सिंपल प्रोडक्ट वाले सेक्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको ऐड ए प्रोडक्ट का ऑप्शन मिल जाएगा, इस पे क्लिक करना है। तो जैसे हम यहाँ पे क्लिक करते हैं हमें हमारे प्रोडक्ट का टाइटल, डिस्क्रिप्शन ये सब यहाँ पे एंटर करना होगा। डेमो के लिए मैंने दो प्रोडक्ट चूज करके रखे हैं जो मैं यहाँ पे ऐड करने वाला हूँ। सो प्रोडक्ट ऐड करने के लिए सबसे पहले आपको यहाँ पे अपना प्रोडक्ट का टाइटल डालना है, देन डिस्क्रिप्शन डालना है जो मैं ऑलरेडी डाल चुका हूँ। अगर आपके पास डिस्क्रिप्शन रेडी नहीं है तो आपको यहाँ पे एआई का ऑप्शन भी मिलता है, जहाँ पे जनरेट टेक्स्ट पे क्लिक करके आप अपने प्रोडक्ट की थोड़ी इन्फॉर्मेशन, कीवर्ड वगैरह डाल के यहाँ पे Shopify के एआई से भी ये सारी चीज़ें जनरेट करवा सकते हैं। उसके बाद नीचे स्क्रॉल करते हैं तो यहाँ पे हमें प्रोडक्ट की जो भी फोटोज़ है वो एंटर करनी है, जो भी मीडियाज हम यहाँ पे लाइक अगर वीडियोज़ है, फोटोज़ है, जो भी आप ऐड करना चाहते हैं प्रोडक्ट पेज पे वो यहाँ पे ऐड करें, जो मैं ऑलरेडी यहाँ पे कर चुका हूँ। नीचे जाते हैं तो यहाँ पे प्राइसिंग सेक्शन है, जहाँ पे हमें सबसे पहले चूज करना है कि हम इस प्रोडक्ट को किस प्राइस पे सेल करने वाले हैं। देन यहाँ पे एक एमआरपी यहाँ पे डालेंगे कि हमारा जो डिस्काउंटेड प्राइस है वो ये वाला है जो हमने स्टार्टिंग में डाला, देन ये इसका एक्चुअल एमआरपी है। उसके बाद ऑप्शन आता है टैक्स ऑन दिस प्रोडक्ट. अगर आपको जीएसटी वगैरह वैट वगैरह इस प्रोडक्ट पे चार्ज करना है तो आप इसको टिक मार्क करके अपना जो भी टैक्स है वो यहाँ पे एंटर कर सकते हैं, या फिर ये चीज़ें मैं आपको बाद में भी बताऊंगा। तो सिंपल इसको अभी के लिए अनटिक कर देते हैं। उसके बाद ट्रैक क्वांटिटी की ऑप्शन आता है, अगर आपको इन्वेंट्री ट्रैक करने की, आपके पास ऑलरेडी कितने प्रोडक्ट हैं, कितने आपने सेल कर दी, वो सब इन्वेंट्री अगर आपको यहाँ पे मैनेज करनी है तो इस ऑप्शन को ट्रैक क्वांटिटी पे क्लिक कर सकते हैं, अदरवाइज इसको अनटिक कर देते हैं। मैं अभी अनटिक कर दूंगा। अगर आपको मैनेज करनी है तो टिक करके आपके पास जितने भी क्वांटिटी अवेलेबल है वो आप यहाँ पे एंटर कर सकते हैं। लाइक अगर टिक करते हैं तो शॉप पे आपके पास मान लो कि 200 यहाँ पे पीसेस हैं, तो मैं यहाँ पे 200 डालूंगा। तो ये जैसे जैसे हमारी सेल होती जाएगी ये नंबर हमें शो होता जाएगी, हमारे पास इतनी इन्वेंट्री बची है, इतने हमने यहाँ पे सेल कर दिया। आपके लिए मैं इसको अनटिक कर देता हूँ। देन प्रोडक्ट का वेट, जो भी हम शिपिंग करेंगे उस पर वेट के हिसाब से चार्ज करते हैं, तो आपका जो भी प्रोडक्ट का वेट है वो यहाँ पे एंटर करना है। लाइक मैं यहाँ पे इसका चूज कर देता हूँ कि 250 ग्राम यहाँ पे वेट है। ये आप अपने प्रोडक्ट के हिसाब से ये सारी डिटेल्स यहाँ पे एंटर कर सकते हैं। उसके बाद है वेरिएंट्स का ऑप्शन। यहाँ पे आप अलग अलग वेरिएंट चूज कर सकते हैं, अलग अलग कलर्स चूज कर सकते हैं अपने प्रोडक्ट के। लाइक अगर आप टी शर्ट वगैरह सेल करते हैं तो अगर आपके पास अलग अलग कलर की टी शर्ट्स है तो वेरिएंट पे यहाँ पे साइज और कलर मटेरियल ये सब चीज़ें चूज कर सकते हैं। तो लाइक मेरे पास ये वाला प्रोडक्ट है तो मैं इसके कलर्स यहाँ पे चूज कर सकता हूँ। तो यहाँ पे सिंपल कलर को चूज करूंगा। उसके बाद पहला ऑप्शन हम यहाँ पे एंटर करेंगे ग्रीन, देन अनदर हम एक करेंगे व्हाइट और देन डन पे क्लिक कर देंगे। तो इस तरीके से हम ग्रीन और व्हाइट ऐड कर सकते हैं, मतलब जो भी वेराइटीज हम यहाँ पे सेल कर रहे हैं इस प्रोडक्ट की वो एंटर कर सकते हैं। और अगर अलग अलग वेराइटी के आप अलग अलग प्राइसेस रखना चाहते हैं तो वो यहाँ पे रख सकते हैं। सो नेक्स्ट जो ऑप्शन है वो है सर्च इंजन लिस्टिंग। इसका मतलब ये है कि गूगल पे या फिर किसी भी सर्च इंजन पे ये प्रोडक्ट जब कोई सर्च करता है तो कुछ इस तरीके से उनको शो होगा। अभी के लिए अगर आप देखते हो तो यहाँ पे टाइटल ठीक है बट डिस्क्रिप्शन काफ़ी बड़ा है, यहाँ पे यूआरएल है ये काफ़ी बड़ा है। तो अगर आपको ये चीज़ें चेंज करनी है, आपको ऑर्गेनिकली आपके स्टोर के ऊपर ट्रैफिक लेके आना है, सिंपल यहाँ पे एडिट पे क्लिक करना है, जो भी टाइटल आपको रखना है वो रख सकते हैं, डिस्क्रिप्शन आप लिख सकते हैं। देन यहाँ पे जो ये यूआरएल ये काफ़ी बड़ा है, इसको अगर आपको छोटा करना है तो मैं सिंपल या जैसे छोटा करके सिर्फ वेजिटेबल कटर इसको रखना चाहता हूँ, सिंपल जो बाकी पार्ट है उसको यहाँ पे हटा दूंगा। तो हमारा जो प्रोडक्ट यूआरएल वो काफ़ी छोटा और काफ़ी अच्छा यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। अभी के लिए बाई डिफॉल्ट हमारा Shopify Store का यूआरएल कुछ इस तरीके का दिख रहा है, बट आप यहाँ पे अपना कस्टम डोमेन ऐड कर सकते हैं, वो भी मैं आपको अभी कुछ देर में बताने वाला हूँ। उसके बाद अगर हम ऊपर जाते हैं और इस साइड में ऑप्शन पे देखते हैं तो यहाँ पे स्टेटस हमारे प्रोडक्ट का एक्टिव दिखा रहा है। अगर आपको ड्राफ्ट में सेव करना है तो आप ड्राफ्ट कर सकते हैं, ये सारी चीज़ें। देन हमारे पास कैटेगरी ऑप्शन आते हैं, लाइक आपके जो भी कैटेगरी है इस प्रोडक्ट की वो यहाँ पे एंटर कर सकते हैं। अभी के लिए मैंने किचन चूज़ किया हो क्योंकि ये वेजिटेबल कटर है तो किचन से रिलेटेड ही है। इस तरीके से आप कैटेगरी यहाँ पे चूज़ कर सकते हैं।
देन प्रोडक्ट टाइप वगैरह यहाँ पे आप अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं। अगर आपके पास मल्टीपल टाइप के प्रोडक्ट हैं, लाइक अगर मैं किचन की बात करूँ, मेरे पास वेजिटेबल कटर है, फ्रूट कटर है, ये सारी चीज़ें मैं यहाँ पे प्रोडक्ट कैटेगरी में ऐड कर सकता हूँ। उसके बाद वेंडर वगैरह में अगर आप खुद का प्रोडक्ट है तो आप यहाँ पे इसको कुछ नहीं डालना, आपको एज इट इज़ छोड़ देना है जैसे मैं छोड़ रहा हूँ। उसके बाद सिंपल यहाँ पे सेव के बटन पे क्लिक कर देना है। सो, इसी तरीके से मैं जल्दी से मेरा दूसरा प्रोडक्ट भी यहाँ पे ऐड कर लेता हूँ। सो, अब आप देख सकते हैं कि हमने हमारे प्रोडक्ट यहाँ पे ऐड कर दिया हमारे स्टोर पे। ऐसे ही आप एक एक करके जितने प्रोडक्ट अपने स्टोर पे ऐड करना चाहिए, सिंपल ऐड प्रोडक्ट पे क्लिक करें, उनके डिटेल्स डालें और आप सेव करते जाइए। इस तरीके से आपके प्रोडक्ट यहाँ पे ऐड होते जाएंगे। सो प्रोडक्ट्स ऐड करने के बाद जो नेक्स्ट चीज़ है वो है हमारे स्टोर को कस्टमाइज़ करना। कस्टमाइज़ करने के लिए सिंपल हमें ऑनलाइन स्टोर के बटन पर क्लिक करना है। देन अगर आपको अपनी करंट थीम के साथ अपने स्टोर का लुक यहाँ पे चेक करना है तो व्यू योर स्टोर के बटन पे क्लिक करना है और आप अपने स्टोर पे रिडायरेक्ट हो जाएंगे। तो डिफ़ॉल्ट थीम के साथ कुछ इस तरीके से हमारा स्टोर यहाँ पे दिखने को हो रहा है। अब इसका लुक है वो हमें चेंज करना है। तो लुक चेंज करने के लिए, कस्टमाइज़ करने के लिए जो सबसे पहली बेसिक स्टेप है वो है एक अच्छी थीम चूज़ करना। बाय डिफ़ॉल्ट ये वाली थीम यहाँ पे Shopify पे इंस्टॉल मिलती है, बट हमें ये थीम यूज़ नहीं करनी है। हमें नीचे स्क्रॉल करना है, यहाँ पे कुछ फ्री थीम आपको देखने को मिल जाएंगे। अगर इन थीम में से आपको कोई पसंद है तो आप यूज़ कर सकते हैं, अदरवाइज़ आपको विजिट थीम स्टोर पे क्लिक करना है। अब बाय डिफ़ॉल्ट अगर आप Shopify को यूज़ करते हैं तो आपको बारह थीम यहाँ पे फ्री ऑफ कॉस्ट देखने को मिलती है। आप उनमें से कोई भी थीम यूज़ कर सकते हैं फ्री में। अगर उनमें से आपको कोई थीम पसंद नहीं आती है तो यहाँ पे पेड थीम का कलेक्शन भी काफ़ी अच्छा देखने को मिलता है। इस वीडियो के लिए मैं ये वाली थीम यूज़ करने वाला हूँ, ओरिजिन, जो उनकी कम्प्लीटली फ्री है। तो सिंपल थीम को चूज़ करेंगे, देन ट्राई थीम पे क्लिक करेंगे। अब कुछ ही सेकंड में ये थीम है वो हमारे स्टोर पे ऐड हो जाएगी। तो ऐड होने के बाद जो नेक्स्ट चीज़ होगी वो होगी इस थीम को हमारे स्टोर पे पब्लिश करना। सो थीम ऐड होने के बाद आपको कुछ इस तरीके से यहाँ पे सक्सेसफुल ऐड होने का मैसेज आ जाएगा। अब इस थीम को पब्लिश करने के लिए सेम पेज पे हमें नीचे स्क्रॉल करना और थीम के नाम के सामने पब्लिश बटन पे क्लिक करना है। देन एक और बार पब्लिश बटन पे क्लिक करना है और ये थीम हमारे स्टोर पे पब्लिश हो जाएगी। अब नई थीम के साथ अगर आप अपने स्टोर का व्यू चेक करना चाहें तो सेम व्यू योर स्टोर पे क्लिक करेंगे, देन हम स्टोर पे रीडायरेक्ट हो जाएंगे। अब नई थीम के साथ कुछ इस तरीके का यहाँ पे हमें लुक मिल रहा है और पुरानी थीम के साथ कुछ इस तरीके का था। ये काफ़ी सही लग रहा है, बट इसमें और ज़्यादा हम कस्टमाइजेशन करेंगे। हमारे कुछ ये जैसे टेक्स्ट है, प्रोडक्ट है, ये सब यहाँ पे हमें चेंज करना है। तो उसके लिए सेम हम थीम पेज पे आएंगे, कस्टमाइज़ के बटन पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ से आप अपने स्टोर के सारे पेजेस को कस्टमाइज़ कर सकते हैं। सबसे पहला जो पेज हम यहाँ पे कस्टमाइज़ करेंगे वो है होम पेज। उसके लिए सिंपल यहाँ पे इस पेज के जितने भी सेक्शंस हैं आप एक एक करके सबको एडिट कर सकते हैं, डिलीट कर सकते हैं, नए कॉलम्स ऐड कर सकते हैं, जो करना चाहिए, जिस तरीके से मतलब आप कस्टमाइज़ करना चाहे अपने स्टोर को कर सकते हैं। तो सबसे पहला ऑप्शन यहाँ पे जो है वो है अनाउंसमेंट बार। ये जो सबसे ऊपर बार आपको दिख रहा है वेलकम टू आवर स्टोर पर, इसको हम चेंज करेंगे। इसका जो बैकग्राउंड कलर है वो ब्लैक है, पर मेरे को यहाँ पे ग्रीन कलर यूज़ करना है। तो मैं सिंपल यहाँ पे अनाउंसमेंट बार को सिलेक्ट करूँगा, देन एडिट थीम स्कीम पे क्लिक करूँगा और यहाँ पे बैकग्राउंड कलर में जो भी कलर आपको चूज़ करना है वो आपको कर लेना है और यहाँ पे आपका जो कलर है वो चेंज हो जाएगा। सेम तरीके से ये टेक्स्ट है, मुझे इसको भी चेंज करना है तो मैं यहाँ पे इसको क्रॉस करूँगा, देन बैक जाऊँगा और यहाँ पे हमें ये टेक्स्ट देखने को मिल जाएगा। इसको हम यहाँ पे चेंज कर देंगे। यहाँ पे मैं लिखना चाहता हूँ गेट टेन परसेंट ऑफ और फिर एक कूपन कोड यहाँ पे ऐड कर दूंगा कि इस कूपन कोड को ऐड यूज़ करने से आपको टेन परसेंट ऑफ मिलेगा। कुछ इस तरीके से आपको ये देखने को मिल जाएगा। तो इस तरीके से आप जो भी आप अपने स्टोर पर लिखना चाहते हैं लिख सकते हैं, कोई इशू नहीं है। जो भी आपको अनाउंसमेंट करना है लाइक फ्री शिपिंग वगैरह का कुछ नोटिफिकेशन डालना है या कोई नई प्रोडक्ट का नोटिफिकेशन डालना है, बेस्ट सेलिंग का नोटिफिकेशन डालना है, वो सब आप यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। अगर आपको लिंक ऐड करना है इस पे तो आप यहाँ पे लिंक का भी ऑप्शन है, लिंक ऐड कर सकते हैं, किसी प्रोडक्ट का लिंक, पेज का लिंक जो आप ऐड करना चाहे कर सकते हैं। अब इसके बाद जो सेक्शन है वो है हेडर सेक्शन। इसको हम थोड़ी देर में चेंज करेंगे, उससे पहले हम हमारे होम पेज के जितने भी सेक्शंस हैं उनको यहाँ पे एक बार कस्टमाइज़ कर लेते हैं। सबसे पहला जो सेक्शन है ये एक टाइटल है, ये मुझे नहीं चाहिए मेरे पेज को, मैं इसको हटा दूंगा, रिमूव सेक्शन क्लिक करेंगे हट जाएगा। अगर सेम आपको ऐड करना है तो आप ऐड सेक्शन पे क्लिक करके ऐड कर सकते हैं। अब यहाँ पे एक डेमो प्रोडक्ट है, इसको चेंज करके हम हमारा प्रोडक्ट चेंज करेंगे। तो सिंपल इसको पे क्लिक करना है, देन सेलेक्ट प्रोडक्ट पे क्लिक करके आपका जो भी प्रोडक्ट है, जो भी आपको यहाँ पे होम पेज पे ऐड करना है वो यहाँ पे सिलेक्ट कर लेंगे। तो सिंपल मैं ये वाला प्रोडक्ट चूज़ करूँगा और ये प्रोडक्ट यहाँ पे आ जाएगा। इसी तरीके से अगर आपको और प्रोडक्ट्स यहाँ पे ऐड करने हैं तो ऐड सेक्शन पे हमें क्लिक करना है, देन फीचर्ड प्रोडक्ट पे क्लिक करना है। अब फीचर्ड प्रोडक्ट पे क्लिक करने के बाद फिर से डेमो कंटेंट यहाँ पे दिख जाएगा, इसको चूज करेंगे, देन सेलेक्ट प्रोडक्ट पे क्लिक करेंगे और जो दूसरा जो प्रोडक्ट हमने ऐड किया था वो यहाँ पे चूज़ कर लेंगे। तो दोनों प्रोडक्ट हमारे यहाँ पे होम पेज पे आ गए। इसी तरीके से अगर आपको और प्रोडक्ट्स ऐड करने हैं वो सब कर सकते हैं। देन नेक्स्ट सेक्शन है ये एक वाइड इमेज का। अगर आपको वाइड इमेज कोई ऑफर चल रहा है, कोई एक थीम्स का कुछ भी आपका कलेक्शन है वो यहाँ पे ऐड करना, उसकी इमेज ऐड करनी, वो कर सकते हैं। मेरे पास अभी इस साइज़ की कोई इमेज नहीं है तो मैं इस सेक्शन को ही रिमूव कर दूंगा। देन यहाँ पे टेस्टिमोनियल्स का ऑप्शन है। टेस्टिमोनियल्स मैं यहाँ पे नहीं हटाऊंगा, ऐसे कैसे रखूँ, क्योंकि ये होना जरूरी है आपके स्टोर पर। जब भी कोई विजिटर आता है तो उसको लगना चाहिए कि लोग यहाँ से सच में परचेज कर रहे हैं और यहाँ पे रिव्यूज़ भी दे रहे हैं। अब इसके नीचे मुझे एक और सेक्शन ऐड करना है जो कि होगा एफ ए क्यू टाइप का। तो उसके लिए सिंपल मैं यहाँ पे और ऐड सेक्शन टू टेम्पलेट पे क्लिक करूँगा और यहाँ पे एफ ए क्यू के लिए एक सेक्शन चूज कर लूँगा। उसके लिए मेरे को ये वाला जो ऑप्शन है ये काफ़ी सही लग रहा है तो इसको मैं चूज़ करूँगा और यहाँ पे ये आ जाएगा। इस तरीके से आप यहाँ पे एफ ए क्यू और अपने क्वेश्चन आंसर जो भी डालना चाहे वो डाल सकते हैं। फिलहाल पे मैं ये कॉन्टेंट एडिट नहीं करूँगा क्योंकि स्टोर को मैं लाइव नहीं करने वाला हूँ, लाइव यूज़ नहीं करने वाला हूँ, सिर्फ आपको सिखा रहा हूँ कि किस तरीके से आप अपना कस्टमाइजेशन कर सकते हैं। तो सेम इस तरीके से आप अपने होम पेज के ऊपर जो भी कंटेंट हटाना चाहते हैं, लगाना चाहते हैं, एडिट करना चाहते हैं, सिंपल ड्रैग एंड ड्रॉप करके सेलेक्ट करके आप यहाँ पे कर सकते हैं। अब होम पेज एडिट होने के बाद आपको सिंपल सेव बटन पे क्लिक करना है। मेक श्योर सेव बटन पे क्लिक करें, अगर अदरवाइज आपकी जो भी यहाँ पे आपने कस्टमाइजेशन किया है आप वही लूज़ कर देंगे। होम पेज के बाद अगर आपको किसी और पेज को एडिट करना है तो यहाँ टॉप पे आपको ऑप्शन मिलेगा, इस पर हमें क्लिक करना है और ड्रॉप डाउन मेन्यू में से जो भी चीज़ आपको एडिट करनी है, लाइक प्रोडक्ट पेज चूज करना है तो अगर किसी पर्टिकुलर प्रोडक्ट का पेज चूज़ करना है तो उसको चूज़ करेंगे और यहाँ पे प्रोडक्ट पेज को भी हम यहाँ पे चेंज कर सकते हैं। Same product page by default Shopify में काफ़ी अच्छा देखने को मिलता है। अगर आपको फिर भी चेंज करना है तो आप सेम इसी तरीके से जैसे हमने होम पेज किया वैसे कर सकते हैं। अदरवाइज़ मैं आपको रिकमेंड नहीं करूँगा कि Shopify के डिफ़ॉल्ट प्रोडक्ट पेज का कार्ड और ये सब आप यहाँ पे कस्टमाइज़ करें। काफ़ी अच्छे ऑप्टिमाइज पेज ये पहले से मैं बना के देता है। सेम आपको ब्लॉग पोस्ट पेज, जो भी पेज आपको यहाँ पे एडिट करना लाइक चेकआउट पे अगर क्लिक करते हैं चेकआउट पेज आपको यहाँ पे आ जाएगा, आप इसको कस्टमाइज कर सकते हैं। बट यहाँ पे बाय डिफॉल्ट काफ़ी अच्छा चेकआउट पेज हमें Shopify बना के देता है, तो मैं यहाँ पे ये चीज़ें कस्टमाइज़ नहीं करूँगा। बट ये आपकी रिक्वायरमेंट के बेसिस पे अगर आपको चेंज करना है तो आप कर सकते हैं, नहीं करना चाहिए तो ना करें, कोई इशू नहीं है। अब जो नेक्स्ट चीज़ है वो है हमारी डिफ़ॉल्ट जो थीम में कलर्स वगैरह हैं, डिफ़ॉल्ट कलर वगैरह हैं, वो अगर आपको चेंज करना है, मतलब आपकी कोई ब्रांड स्टोर आप बना रहे हैं और उस ब्रांड का कोई पर्टिकुलर कलर है वो वो सब आपको चेंज करना है तो वो कैसे करेंगे। उसके लिए आपको सिंपल यहाँ लेफ्ट साइड में थीम सेटिंग के बटन पे क्लिक करना है। अब यहाँ पे जो थीम की डिफ़ॉल्ट सेटिंग्स हैं वो आपको मिल जाएंगी। सबसे पहला ऑप्शन हमें मिलता है लोगो का। आपको सिंपल अपनी लोगो की इमेज यहाँ पे चूज़ करनी है, जो भी आपका लोगो है वो अपलोड करना है और वो लोगो आपका यहाँ पे आ जाएगा। बाय अभी के लिए मेरे पास लोगो नहीं है तो मैं अपना नाम ही यहाँ पे यूज़ करने वाला हूँ। फैव आइकन आपका कुछ इस तरीके से यहाँ पे जो Shopify Store का एक छोटा सा आइकन दिख रहा है, यहाँ पे फेव आइकन ऐड होता है, तो आपका जो भी स्टोर का आइकन है वो आप यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। उसके बाद है कलर्स, आपके थीम में जो आप कलर्स यूज़ करना चाहते हैं वो कर सकते हैं। बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पे ये कुछ इस थीम का कलर है, बट मान लो कि मुझे ये जो बैकग्राउंड कलर है ये प्योर वाइट चाहिए, तो उसके लिए मैं सिंपल इस पर क्लिक करूँगा, देन बैकग्राउंड पे चूज़ करूँगा और बैकग्राउंड कलर को मैं वाइट चूज़ कर लूँगा, तो यहाँ पे ये वाइट कलर यहाँ आ जाएगा। इस तरीके से आपका जो भी थीम कलर आपको चूज़ करना है वो कर सकते हैं। देन हम फिर से बैक पे जाएंगे। कलर्स के बाद हमें टाइपोग्राफी का ऑप्शन मिलता है कि जो भी ये टेक्स्ट है इसके कौन से फॉन्ट यूज़ करने, साइज़ क्या यूज़ करनी है, वो सब आप यहाँ पे चेंज कर सकते हैं। बाय डिफ़ॉल्ट मेरे को ये चीज़ें चेंज नहीं करनी है, तो जो है मैं इनको एज रहने देने वाला हूँ। अगर आपको ये चीज़ें चेंज करनी है तो कर सकते हैं। इसी तरीके से आपको बाकी सारे और ऑप्शन मिल जाएंगे जो आपको एडिट करने हैं तो आप कर सकते हैं, अदरवाइज़ नहीं करने हैं तो ना करें। अब मैं जो चीज़ यहाँ पे चेंज करना चाहता हूँ वो है ये बटन्स। लाइक अभी अगर आप बटन देखेंगे तो आप ये रेक्टेंगुलर हैं, बट मेरे को इनकी जो कॉर्नर्स है उनको थोड़ा सा राउंड करना है, तो उसके लिए हम बटन वाले सेक्शन को क्लिक करेंगे। देन यहाँ पे कॉर्नर रेडियस को थोड़ा बढ़ा देंगे, मतलब मेरे को एट पे रखना है। तो जैसे मैं यहाँ पे कॉर्नर रेडियस बढ़ाऊंगा, यहाँ पे मेरे जो बटन्स हैं उनके जो रेडियस है कॉर्नर रेडियस वो यहाँ पे ऐड हो जाएगी। कुछ इस तरीके से राउंडेड बटन अब देखने को मिलेंगे। अब जस्ट इसके ऊपर अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे वेरिएशंस के जो बटन है इनका जो कॉर्नर है वो अभी भी सेम है, राउंड नहीं हुआ है। तो उसके लिए आपको सेम इसके जस्ट नीचे वेरिएंट पिल्स पे जाना है और यहाँ पे आपको इसका जो कॉर्नर रेडियस है वो चूज़ कर देना है जितना भी आपको रखना है। उसके बाद ये जो पिल्स हैं, जो ये बटन है वेरिएंट्स के, इनके भी जो राउंड कॉर्नर्स हैं वो राउंड हो जाएंगे। इस तरीके से आप बटन वगैरह के कॉर्नर और ये सब अपनी थीम में चेंज कर सकते हैं।
और भी काफ़ी सारे ऑप्शन आपको मिलते हैं जो डिफ़ॉल्ट आपकी थीम के होते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं इन सारी चीज़ों को आप ईजिली एक एक क्लिक में चेंज कर सकते हैं। तो इस तरीके से आपको जो भी आपकी डिज़ायर्ड सेटिंग है, जो भी डिज़ायर्ड डिज़ाइन है आपके स्टोर का, वो आप अचीव कर सकते हैं। अब अगर हेडर को चेंज करने की बात करें तो हमें सिंपल यहाँ पे हेडर को सिलेक्ट करना है। अब यहाँ पे हेडर के काफ़ी सारे फॉर्मेट आपको देखने को मिलता है कि आपको लोगों को कहाँ पे शो करना है, कहाँ नहीं करना है। तो जैसे बाय डिफॉल्ट यहाँ पर मतलब मेरे को टॉप लेफ्ट पे अगर चूज़ करना है तो टॉप लेफ्ट पे आ जाएगा। इस साइड में हमारे ये कार्ट, सर्च, मेन्यू ये सब आ जाएंगे। मेन्यू अगर आपको चूज़ करना है तो सिलेक्ट मेन्यू पे आपको क्लिक करना है और आपकी जो भी मेन्यू है वो यहाँ पे चूज़ कर लेनी है, तो वो मेन्यू भी यहाँ पे ऐड हो जाएगी। देन आपकी जो भी सेटिंग्स हैं जो आपने सेव करनी है वो सेव चेंज करके सेव पे क्लिक कर दे ताकि आप उसको लूज़ ना करें। तो पहले हमारा जो लोगो था वो यहाँ पे सेंटर में आ रहा था, अगर अब मैं यहाँ पे रिफ्रेश करता हूँ तो सर्च और जो कार्ट का बटन है वो यहाँ पे आ गया राइट साइड में और लोगो हमारा लेफ्ट साइड में चला गया, जो काफ़ी अच्छा लग रहा है। इस तरीके से आप अपने हेडर को यहाँ पे कस्टमाइज़ कर सकते हैं। अगर आपको मेन्यू ऐड करनी है तो मैं सेलेक्ट मेन्यू पे क्लिक करके नया मेन्यू क्रिएट कर सकते हैं, या फिर जो बाय डिफ़ॉल्ट मेन्यूज पहले से क्रिएट कर रखे हैं वो आप यहाँ पे चूज़ कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप अपने स्टोर को पूरा कस्टमाइजेशन कर सकते हैं, हेडर, पेजेस सब कुछ यहाँ पे कस्टमाइज़ कर सकते हैं। तो स्टोर कस्टमाइज़ करने के बाद कुछ सेटिंग्स हैं जो हमें यहाँ पे सेट करनी होंगी, लाइक हम कौन से पेमेंट गेटवेज यूज़ करेंगे, हमारे शिपिंग के जो भी डिलीवरी टाइम वगैरह हो वो कैसे सेट करेंगे। तो उसके लिए हम सिंपल यहाँ पे एग्जिट बटन पे क्लिक करेंगे, देन सेटिंग्स पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे हमें हमारे स्टोर की काफ़ी सारी सेटिंग्स देखने को मिलती है। जो पहली है वो है स्टोर डिटेल्स। यहाँ पे आप, आपको अगर आपके स्टोर के contact number, email ID, store name वगैरह चेंज करना है तो आप प्रोफाइल सेक्शन में यहाँ पे एडिट पे क्लिक करके यहाँ पे ये चेंज कर सकते हैं। देन अगर आपको बिलिंग एड्रेस वगैरह चेंज करना है वो आप यहाँ पे कर सकते हैं। करेंसी चेंज करनी है वो सारी चीज़ें, मतलब जो भी बेसिक चीज़ें आपको चेंज करनी है अपने स्टोर का नाम, email ID, number, time zone वगैरह जो करना है इस पेज से आप कर सकते हैं। देन प्लान वाले ऑप्शन पे अगर हम क्लिक करते हैं तो आपने जो भी प्लान चूज किया, अगर आपको अपग्रेड करना है प्लान को तो चेंज प्लान पे क्लिक करके आप जो भी प्लान में अपग्रेड करना चाहते हैं उस पर कर सकते हैं। बिलिंग वाले सेक्शन में हमने जो भी पेमेंट मेथड वेरीफाई किया था स्टार्टिंग में हमारा प्लान चूज़ करते टाइम, वो यहाँ पे शो होगा। अगर आपको नया पेमेंट मेथड यहाँ पे ऐड करना है, चेंज करना है तो वो आप इस पेज से यहाँ पे कर सकते हैं। देन यूज़र एंड परमिशन में अगर आपको अपने स्टोर की और परमिशंस अपने स्टोर के स्टाफ को यहाँ पे ऐड करना है तो वो आप यहाँ पे कर सकते हैं। बाय डिफ़ॉल्ट हमारे प्लान में ये चीज़ें इंक्लूड नहीं है, उसके लिए आपको प्लान अपग्रेड करना पड़ेगा। देन यहाँ पे आपको ऑप्शन आ जाएगा स्टाफ ऐड करने का, तो आप वहाँ से कर सकते हैं। नाउ पेमेंट्स वाले ऑप्शन पे अगर हम क्लिक करते हैं तो यहाँ पे ये पेमेंट मेथड्स हैं जिनसे हम पेमेंट कलेक्ट करेंगे हमारे स्टोर के ऊपर। यूजर जब परचेज करेगा तो कौन कौन से उसको पेमेंट मेथड यहाँ पे शो होंगे। बाय डिफॉल्ट अगर अभी आप देखें तो पेपल यहाँ पे सिलेक्टेड है, सीओडी सिलेक्टेड है। अगर आपको और पेमेंट मेथड चूज़ करना है तो मैनुअल पेमेंट मेथड में आप चूज़ कर सकते हैं। अदरवाइज़ अगर आपको कोई थर्ड पार्टी प्रोवाइडर यहाँ पे ऐड करना है तो चूज़ ए प्रोवाइडर पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे आपको काफ़ी सारे ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। इनमें से आप जो भी प्रोवाइडर को चूज़ करना चाहते हैं वो यहाँ पे कर सकते हैं। काफ़ी सारे ऑप्शन आपको मिल जाएंगे। तो जितने ज़्यादा आप पेमेंट मेथड यहाँ पे रखेंगे उतना अच्छा है, ताकि आपके यूज़र के पास जो भी वे हो पे करने का वो यहाँ से पे कर पाए। तो जो भी आप जितने पेमेंट मेथड आप ऐड कर सकते हैं, यहाँ पे कैश फ्री हो गया, स्ट्राइप हो गया, ये सब आप यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। जैसे मेरे को अगर स्ट्राइप को ऐड करना है तो स्ट्राइप पे क्लिक करूँगा और यहाँ पे मेरे स्ट्राइप अकाउंट की कुछ डिटेल्स होंगी, वो यहाँ पे मुझे एंटर करनी है। नाउ पेमेंट्स मेथड एंड करने के बाद जो नेक्स्ट ऑप्शन है वो है चेकआउट पेज। चेकआउट पेज मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ, अगर आपको कस्टमाइज़ करना है तो कैसे करना है, वरना आप यहाँ से भी कस्टमाइज चेकआउट पे क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पे कस्टमाइजेशन वाले सेक्शन पे फिर से रिडायरेक्ट हो जाएंगे और अपना कार्ट पेज, चेकआउट पेज या फिर जो भी पेज आप कस्टमाइज़ करना चाहते हैं वो यहाँ से ईजिली कर सकते हैं। यहाँ से आपको पेज सेलेक्ट करना और फिर जो भी कस्टमाइजेशन आपको पेज में करनी है वो यहाँ पे करके सेव पे क्लिक कर देना है। तो ये मैं आपको पहले बता चुका हूँ, इस तरीके से आप अपने पेज के पेजेस और जो भी ब्लॉग पोस्ट वगैरह वो कस्टमाइज़ कर सकते हैं ईजिली। देन चेकआउट के बाद कस्टमर अकाउंट्स की डिटेल्स आपको यहाँ पे शो हो जाएगी। लॉगिन वॉगिन कैसे करना है वो यहाँ पे, ब्रांडिंग के लिए अगर आपको लोगो वगैरह ऐड करने हैं वो सब आप यहाँ पे ईजिली कर सकते हैं। शिपिंग एंड डिलीवरी में अगर आपको एस्टिमेटेड डिलीवरी टाइम वगैरह यहाँ पे ऐड करना है वो आप यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। जो भी आपके प्रोवाइडर्स हैं उनकी क्या क्या शिपिंग फ़ीस वगैरह है वो आप यहाँ पे मैनुअली ऐड कर सकते हैं। उससे अगला जो ऑप्शन है वो टैक्सेस एंड ड्यूटी, जो भी टैक्स आप जिस कंट्री में कलेक्ट करना चाहते हैं वो कंट्री वाइज आप यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। जैसे इंडिया में जीएसटी चलता है, किसी में वैट चलता है, वो सारी चीज़ें आप यहाँ पे कंट्री चूज़ कर करके यहाँ पे सेट कर सकते हैं कि आपको कितना परसेंट टैक्स कलेक्ट करना है, किस कंट्री से, किस स्टेट से, वो सारी चीज़ें आप इजीली यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। देन नेक्स्ट ऑप्शन है लोकेशंस। यहाँ पे आपको वो लोकेशंस ऐड करनी है जहाँ से आपके जो प्रोडक्ट्स हैं वो पिकअप करेगा आपका डिलीवरी पार्टनर, वो आप यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। मतलब आपके पास अगर मल्टीपल वेयर हाउस है, मल्टीपल जगह हैं जहाँ से आपको अपने जो प्रोडक्ट है वो शिप करवाने, तो वो एड्रेस यहाँ पे आपको ऐड कर देना है। देन नेक्स्ट ऑप्शन है मार्केट्स का। यहाँ पे आप चूज कर सकते हैं कि आपको अपने स्टोर पे जो प्रोडक्ट्स है वो कहाँ सेल करने हैं, इंटरनेशनली करने हैं या किसी पर्टिकुलर कंट्रीज़ में ही करने हैं। तो ऐड मार्केट पे क्लिक करके आप वो कंट्रीज़ यहाँ पे चूज़ कर सकते हैं। देन उन कंट्रीज़ में आपका स्टोर है वो यहाँ पे शो होने लग जाएगा। उसके बाद जो नेक्स्ट ऑप्शन है वो है ऐप्स एंड सेल्स चैनल का। Shopify आपको काफ़ी अच्छे ऑप्शंस देता है। आप मल्टीपल जो ऐप्स हैं जैसे टिकटॉक वगैरह हुई, वहाँ पे भी ये अपना स्टोर ऐड कर सकते हैं। उसके लिए सिंपल Shopify ऐप स्टोर पे क्लिक करना है और टिकटॉक वगैरह को चूज़ करके जिस भी जगह पे आप मतलब ये लाइव करना है, फेसबुक, टिकटॉक, वहाँ पे भी ये डायरेक्ट आप कनेक्ट कर सकते हैं। देन है डोमेन्स का ऑप्शन। यहाँ पे हम हमारा कस्टम डोमेन ऐड कर सकते हैं। बाय डिफ़ॉल्ट अगर आप देखेंगे तो कुछ इस तरीके का यूआरएल हमारे स्टोर का, बट ये यहाँ पे कुछ ज़्यादा अच्छा नहीं लगता, तो हमें एक कस्टम डोमेन यूज़ करना चाहिए हमारे स्टोर के लिए। अगर आप चाहे तो यहाँ से डायरेक्टली परचेज कर सकते हैं बाई ए न्यू डोमेन पे क्लिक करके। अदरवाइज आपके पास पहले से कोई डोमेन आपने परचेज कर रखा है नेमचीप, गोडैडी या किसी भी प्रोवाइडर से, वो भी आप यहाँ पे कनेक्ट एग्जिस्टिंग डोमेन पे क्लिक करके अपना डोमेन डालेंगे। देन आपको अपने A name and C name वहाँ पे वेरीफाई करने होंगे, वो आप जैसे ऐड करेंगे आपका डोमेन यहाँ पे ऐड हो जाएगा। अगर आपने अभी तक डोमेन परचेज़ नहीं किया, करना चाहते हैं तो नेमचीप एक काफ़ी अच्छा ऑप्शन है, वहाँ पे आप काफ़ी रीजनेबल प्राइस में डोमेन परचेज कर सकते हैं। नेमचीप का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा, जहाँ से आप लेस देन 500 रुपीज़ में आपका .com Domain एक साल के लिए रजिस्टर कर सकते हैं। देन डोमेन ऐड करने के बाद जो नेक्स्ट ऑप्शन है हम यहाँ पे देखेंगे वो है लैंग्वेजेस का ऑप्शन। यहाँ पे अगर आपको अपने स्टोर को मल्टीपल लैंग्वेजेस में शो करना है तो वो आप यहाँ पे ऐड लैंग्वेज पे क्लिक करके ऐड कर सकते हैं। जितनी भी लैंग्वेज आप ऐड करना चाहिए, मल्टीपल काफ़ी सारी लैंग्वेजेस Shopify पे अवेलेबल हैं, तो आप ऑटोमेटिक यहाँ पे ऐड लैंग्वेज पे क्लिक करके आपको लैंग्वेज चूज़ करनी है और Shopify ऑटोमेटिक उसको ट्रांसलेट करके आपका स्टोर उस ऑन लैंग्वेज में भी लाइव कर देगा। सो ये थी आपके स्टोर की सेटिंग्स। एक बार ये सारी सेटिंग्स आप यहाँ पे सेट कर दें, उसके बाद यहाँ पे काफ़ी सारे और ऑप्शंस हमें Shopify पे मिलते हैं हमारे स्टोर को ग्रो करने के लिए। उनमें से सेम कुछ ऑप्शंस है, लाइक हमारे स्टोर के पेजेस क्रिएट करना, जैसे कॉन्टैक्ट अस, अबाउट अस, ये पेजेस क्रिएट करने। तो सिंपल यहाँ ऑनलाइन स्टोर पे क्लिक करेंगे, देन यहीं पे हमें ड्रॉप डाउन मेन्यू मिलेगा जहाँ पे आपको पेजेस का सेक्शन मिलेगा। अब यहाँ पे आप ऐड पेज पे क्लिक करें और आपका जो भी पेज का टाइटल है वो ऐड करना है, कंटेंट है वो ऐड करना है। लाइक हमें अबाउट अस का पेज यहाँ पे ऐड करना है, अबाउट अस टाइटल में डालूंगा। देन जो भी कंटेंट है आप वो यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। देन सेव चेंजेस पे क्लिक कर दे, आपका जो पेज है वो यहाँ पे क्रिएट हो जाएगा। जितने भी पेज आप क्रिएट करेंगे पेजेस वाले सेक्शन में आपको यहाँ पे शो हो जाएंगे। सेम इसी तरीके से अगर आपको अपने स्टोर पे ब्लॉग पोस्ट लिखनी है तो ब्लॉग पोस्ट पे क्लिक करेंगे, देन ऐड न्यू पे या फिर क्रिएट ब्लॉग पोस्ट पे क्लिक करेंगे, सेम वही हमें इंटरफेस मिलेगा, टाइटल हमारा कंटेंट। तो आप यहाँ पे इजीली ब्लॉग पोस्ट भी लिख सकते हैं। विजिबिलिटी में आप विजिबल कर दे, तो अगर आपको पब्लिश करनी है, लाइव करनी है पब्लिकली, तो आपको विजिबल चूज करना है, देन सेव चेंजेस पे क्लिक करना और आपकी ब्लॉग पोस्ट यहाँ पे लाइव हो जाएगी। इस तरीके से आप अपने पेजेस और ब्लॉग पोस्ट यहाँ पे Shopify पे क्रिएट कर सकते हैं। अब कुछ और ऑप्शन हमें यहाँ पे देखने को मिलते हैं, लाइक डिस्काउंट्स का ऑप्शन। अगर आपको अपने स्टोर पे डिस्काउंट ऐड करने हैं, लाइक मैंने यहाँ पे अनाउंसमेंट बार में एक कूपन दिया था get ten percent off और गेट टेन, ये कूपन कोड यूज़ करने पर आपको टेन परसेंट ऑफ मिलेगा। तो इस कूपन को लाइव करने के लिए हमें डिस्काउंट वाले सेक्शन पे क्लिक करना है, देन क्रिएट डिस्काउंट पे क्लिक करना है और यहाँ पे हमें चूज़ करना है कि आपको क्या ऑफर ऑन देना है। लाइक मुझे यहाँ पे ऑर्डर डिस्काउंट देना है तो मैं ऑर्डर डिस्काउंट पे क्लिक करूँगा, देन डिस्काउंट कोड यहाँ पे मैं डालूंगा गेट टेन, देन परसेंटेज कितना परसेंट हमें ऑफ देना है वो मैंने टेन परसेंट चूज़ किया था तो मैं टेन परसेंट करूँगा। मिनिमम ऑर्डर वैल्यू अगर आपको यहाँ पे सेट करनी है तो आप कर सकते हैं। जैसे मिनिमम जो परचेज अमाउंट है वो मैं चाहता हूँ कि यहाँ पे हो five double nine, five double nine से ऊपर का जो भी परचेज़ करेंगे उस पर टेन परसेंट ऑफ मिलेगा। तो आप यहाँ पे ये चीज़ें भी सेट कर सकते हैं। सभी कस्टमर्स को देना चाहते हैं, कुछ स्पेसिफिक सेगमेंट देना को देना चाहते हैं, स्पेसिफिक किसी एक कस्टमर के लिए बनाना चाहते हैं, वो सब आप यहाँ पे कर सकते हैं। मैं सभी कस्टमर्स के लिए बनाना चाहता हूँ, ऑल कस्टमर चूज़ करूँगा। Then limited number time of choose करना डिस्काउंट का वो कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि ये कूपन एक यूज़र सिर्फ एक बार ही यूज़ करे तो आप इसको लिमिट कर सकते हैं कि एक अकाउंट में सिर्फ एक बार ही ये लगेगा। इसी तरीके से आपको और काफ़ी सारे ऑप्शन मिलते हैं, लाइक कब स्टार्ट करना है, कब इसको फिनिश करना है, मतलब एक्सपायरी डेट वगैरह इस कोड की, वो आप यहाँ पे सेट कर सकते हैं। तो एक बार ये चीज़ें आप यहाँ पे सेट कर दो, उसके बाद आपको सेव पे क्लिक करना है। जैसे आप सेव पे क्लिक करेंगे आपका जो कूपन कोड है वो यहाँ पे लाइव हो जाएगा। उसके बाद इस कूपन को यूज़ करके जब भी कोई परचेज करेगा तो जो भी आपने यहाँ पे डिस्काउंट डिसाइड किया है वो आपके यूज़र को डिस्काउंट मिल जाएगा। डिस्काउंट के जस्ट ऊपर है मार्केटिंग का ऑप्शन। मार्केटिंग में काफ़ी सारे आपको यहाँ पे एनालिटिक्स आपकी मिल जाएंगे, स्टोर की कितनी सेल हुई है, कितना कन्वर्जन रेट है, विजिट्स कितने हैं, ये सारी चीज़ें आप यहाँ पे मार्केटिंग में चेक कर सकते हैं। ऊपर एनालिटिक्स में जाते हैं तो आपको आपके जो भी ट्रैफिक आता है आपके स्टोर पे उसको आप एनालाइज कर सकते हैं कि आपके स्टोर से कितना ट्रैफिक आया है, कहाँ से आया है, कहाँ पे आपका कौन सी स्पेसिफिक लोकेशन से आपको ज़्यादा परचेज आ रहे हैं, वो सारी चीज़ें आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं और अपने स्टोर को और ज़्यादा ऑप्टिमाइज़ कर सकते हैं इन सारी चीज़ों को एनालाइज करके और ज़्यादा रेवेन्यू जनरेट करने के बाद। उसके बाद कंटेंट पे अगर क्लिक करते हैं तो जो भी फ़ोटोज़ वगैरह आप ऐड कर सक करनी होती है आपको अपने स्टोर पे, वो यहाँ फाइल वाले सेक्शन में आप कर सकते हैं। अपलोड फाइल पे क्लिक करना और जो भी फाइल्स आपको अपलोड करनी है वो आप यहाँ पे ईजिली कर सकते हैं। देन कस्टमर सेक्शन में जाएंगे तो यहाँ पे हमारे जो भी कस्टमर्स परचेज ऑर्डर यहाँ पे डालेंगे, उसके बाद जो भी उनका डेटा होगा, अकाउंट्स होंगे, वो आप यहाँ से मैनेज कर सकते हैं। डिलीट करना, क्रिएट करना, कुछ एडिट करना, वो सारी चीज़ें आप यहाँ पे अपने आप यहाँ पे उन सबको मैनेज कर सकते हैं। तो ये थी स्टेप बाय स्टेप गाइड एक Shopify Store को स्टार्ट करने की। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो आप वीडियो को लाइक करें और ऐसी अमेजिंग वीडियोज़ के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। और अगर आपको अभी भी कोई डाउट है Shopify को लेके तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं।